Morning students, today's topic is what is colonial. औपनिवेशिक क्या होता है, कल हमने यहाँ तक देखा था, आज हम आगे का टॉपिक देखेंगे। In this book you will read about the way the British came to conquer the country and establish their rule. In this book you will read, इस बुक में आप क्या रीड करेंगे कि कैसे ब्रिटिशर्स ने कॉन्क्वेयर किया, जीता, अंग्रेजों ने हमारे देश को जीता और लोकल जो राजा थे, नवाब थे, उनको सप्रेस किया, दबा करके अपना शासन स्थापित किया। क्योंकि अंग्रेजों के आने से पहले मुगलों का शासन था हमारे भारत के ऊपर। जो मुगल है, बाबर, अकबर, शाहजहाँ, जहांगीर, औरंगजेब, बहादुर शाह प्रथम, फर्रुखसियर, मोहम्मद शाह रंगीला, इन सबने शासन किया। और जब मुगल आए उस टाइम पे अकबर सेकंड शासन कर रहे थे, तो ब्रिटिशर्स ने मुगलों को हटा करके हमारे देश को जीता और जो राजा महाराजा थे उनको उनके शासन से हटा दिया। Subjugating local nawabs and raja, subjugating मतलब उनको दबाकर हटा दिया। यू विल सी, आप देखेंगे how they establish control over the economy and society, collected revenue to meet all their expenses, bought the goods they wanted at low prices. You will see, आप देखेंगे कि किस तरह से उन्होंने, ब्रिटिशर्स ने अर्थव्यवस्था, इकोनॉमी व सोशल सोसाइटी, समाज पर कंट्रोल स्थापित किया। इट मीन्स आप इस चैप्टर, आगे वाले चैप्टर में ये देखेंगे कि कैसे ब्रिटिशर्स ने इंडिया की इकोनॉमी को, इंडिया की सोसाइटी के ऊपर कंट्रोल किया और सारे जो एक्सपेंसेस हैं, खर्चे हैं, उनको उनसे निपटने के लिए, उन खर्चों को ख़त्म करने के लिए जो रेवेन्यू है, जो राजस्व वसूल किया। रेवेन्यू मीन जो भूमि से टैक्सेस लिया जाता है उसको रेवेन्यू कहते हैं, राजस्व वसूल किया। Bought the goods they wanted at low prices, low prices कम कीमत पर, अपनी नीड्स की जितने भी थिंग्स थी, चीज़ें थी, उनको सस्ती कीमत पर इन्होंने खरीदा। इट मीन्स ब्रिटिशर्स ने इंडिया वालों से अपनी नीड की सारी चीज़ों को लो प्राइसेस के ऊपर खरीदा। Produce crops they needed for export, उन्होंने उन चीज़ों को प्रोड्यूस किया निर्यात के लिए, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्रॉप्स थी उनकी इन्होंने खेती करवाई, प्रोडक्शन करवाया उन्हीं फसलों का जो इन्हें चाहिए थी। And you will understand the changes, और आप उन चेंजेस को अंडरस्टैंड करेंगे, बदलावों को समझेंगे। That came about as an consequence, जो कि चेंज है, आप उन सारे बदलावों को समझेंगे, उन सारी कोशिशों के कारण क्या-क्या चेंजमेंट आए, आप ये इस चैप्टर में देखेंगे। You will also come to know about the changes British rule brought about in values and taste, customs and practices. You will also come to know, you will also come to know. आप ये भी जानेंगे कि, कि ब्रिटिश गवर्नमेंट, ब्रिटिश शासन के कारण यहाँ की जो वैल्यूज़ थी, वैल्यू होती है ना कि हमारी ये मूल्य है, मान्यताएँ हैं, टेस्ट पसंद नापसंद होती है, कस्टम्स रीति रिवाज और प्रैक्टिसाइजेस तौर तरीकों। It means आप ये देखेंगे, आगे जाके जानेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे कि किस प्रकार ब्रिटिश रूल के कारण इंडिया की जो वैल्यूज़ थी, मूल्य मान्यताएँ थी, टेस्ट पसंद नापसंद थी, कस्टम रीति रिवाज थे और प्रैक्टिसाइजेस तौर तरीके थे, उनमें क्या चेंजमेंट आया, क्या बदलाव आया। When the subjugation of one country by another leads to these kinds of political, economic, social and cultural changes, we refer to the process as colonization. ये एक अच्छा क्वेश्चन बनता है। When the subjugation, subjugation होता है कि जब वन कंट्री दूसरी कंट्री के दबदबे से, सब्जेशन हो गया दबदबा, अपने ऊपर प्रेशर डालना, दबदबा बनाना, तो जब एक कंट्री दूसरी कंट्री के दबदबे से इस तरह के पॉलिटिकल, राजनीतिक, इकोनॉमिक, आर्थिक, सोशल, सामाजिक और कल्चरल चेंजेस, सांस्कृतिक बदलाव आते हैं। It mean जब एक देश पर दूसरे देश के दबदबे से इस तरह के, it means Britishers ने इंडिया के ऊपर दबदबा बनाया तो इसमें जो चेंजेस आए, जो बदलाव आते हैं, इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? इस प्रोसेस को हम रिफर करते हैं as colonisation. You will however find that all classes and groups did not experience these changes in the same way. You will, लेकिन जल्दी ही, हाउएवर फाइंड ऑल क्लासेस, आप देखेंगे कि क्लासेस और जो ग्रुप्स हैं did not experience these changes in the same way. समझ जाएँगे कि सारे जो क्लासेस वर्ग हैं और जो ग्रुप समूह है इन बदलाव को एक ही ढंग से अनुभव नहीं कर रहे थे। तो भी सारे लोगों की माइंड तो एक नहीं होता, सारे लोगों की थिंकिंग एक जैसी नहीं होती, तो जो एक्सपीरियंस मिल रहे हैं सोसाइटी को वो सब अपने अपने तरीके से उन चेंजेस को एक्सेप्ट कर रहे हैं। ठीक है, जो एक्सपीरियंस है वो सबका एक जैसा नहीं हो सकता। <clears throat> In this that is why the book is called our past in the plural. इसीलिए इस किताब को हमारे अतीत यानी अतीतों पर केंद्रित नाम दिया गया। बुक का नाम यही है हमारी बुक का, आवर पास्ट मीन्स हमारे अतीत। तो ये जो फॉर्म है ये प्लूरल में है, ठीक है, इसीलिए क्योंकि सबका एक्सपीरियंस अलग अलग होता है, सबकी थिंकिंग अलग होती है, सोचने का तरीका अलग होता है, that's why. What sources do historians using in writing about the last twenty two hundred fifty years of Indian history? कौन कौन से सोर्सेज थे जो कि इतिहासकारों ने राइटिंग के लिए यूज़ किए पिछले दो सौ ढाई सौ सालों की भारतीय इतिहास के लिए? ये क्वेश्चन है आपके लिए कि कौन कौन से ऐसे सोर्सेज थे जो हिस्टोरियंस ने यूज़ किए। अब हम आगे देखेंगे एडमिनिस्ट्रेशन प्रोड्यूस्ड रिकॉर्ड्स, कि जो एडमिनिस्ट्रेशन है, जो प्रशासन है, वो प्रोड्यूस्ड रिकॉर्ड्स, रिकॉर्ड होते हैं ना कि जो अभिलेख है वो कैसे तैयार करता है। ठीक है, पहला हमारे क्वेश्चन यही था कि भारतीय इतिहास के पिछले ढाई सौ सालों का इतिहास लिखने के लिए इतिहासकार कौन कौन से सोर्सेज का यूज़ करते हैं। तो हम देखेंगे कि जो रिकॉर्ड है वो कैसे तैयार होते हैं।
One important source is the official records of the British administration. British administration द्वारा तैयार किए गए ऑफिशियल सरकारी रिकॉर्ड हिस्टोरियंस इतिहासकारों का एक महत्वपूर्ण साधन होते हैं। मीन्स जो अंग्रेजों ने जो रिकॉर्ड रखे थे अपने पास ऑफिशियल रिकॉर्ड, वो इतिहासकारों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होते हैं। The British believed that the act of writing was important. जो ब्रिटिशर्स थे वो किस बात को मानते थे? वो इस बात को मानते थे कि जो राइटिंग का जो एक्ट है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। It means return में सब कुछ रिकॉर्ड होना चाहिए, जो कि एक अच्छी बात है। Every instruction, plan, policy, decision, agreement, investigation had to be clearly written up. जो ब्रिटिशर्स थे वो हर एक चीज़ को, हर इंस्ट्रक्शन, निर्देश को, हर प्लान, योजना को, जितनी भी पॉलिसी थी, नीतिगत उनके डिसीजन, फैसले थे, और जो भी उनकी एग्रीमेंट था, एग्रीमेंट होता है ना कि आपस में सहमति थी, इन्वेस्टिगेशन होती है, जांच पड़ताल करना, तो जो जांच पड़ताल होती थी, ये सारी बात clearly written up, it mean सब कुछ अच्छे से लिखा हो ज़रूरी था, लिखना ज़रूरी था। वंस दिस वॉज डन, और जब ये हो जाता था, इट मीन्स ये कर लिया जाता था, ऐसा करने के बाद इन सारी चीज़ों का अच्छी तरह से होने के बाद this could be properly studied and debated, सब लिखा गया है, उसके बाद ये सारा पढ़ा जाएगा, प्रॉपरली तरीके से स्टडी होगी, इसके ऊपर अध्ययन किया गया, किया जा सकता था, और डिबेटेड, और वाद विवाद किया जा सकता है। अब हमारे सामने रिटर्न सोर्सेज है तो हम उनको स्टडीड करेंगे, उसको अच्छे से पढ़ सकते हैं और उसके ऊपर डिबेट भी हो सकती है। This conviction produced an administrative culture of memos, notings and reports. This conviction, और जो ये कन्विक्शन है इस, इस समझदारी के चलते जो एडमिनिस्ट्रेटिव मेमो, मेमो मिलते हैं ना, ज्ञापन बोलते हैं जिसको, नोटिंग्स टिप्पणी हो जाती है, रिपोर्ट हो जाता है, तो उन पर जो इन समझदारी के चलते, इस कन्विक्शन के चलते ज्ञापन, टिप्पणी, प्रतिवेदन पर आधारित जो शासन है, जो एडमिनिस्ट्रेशन है, उसकी संस्कृति पैदा हुई, कल्चर, एडमिनिस्ट्रेटिव कल्चर, प्रशासन की संस्कृति प्रोड्यूस हुई, पैदा हुई इस कन्विक्शन से, इस समझदारी के चलते। The British also felt that all important documents and letters needed to be carefully preserved. जो ब्रिटिश थे ऑल्सो फेल्ट दैट, उन्होंने फील किया कि ऑल इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स, की जो भी इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं एंड लेटर्स, लेटर्स हैं, needed to be carefully preserve, कि इनको बिल्कुल ध्यान से प्रिजर्व, संरक्षित करने की आवश्यकता है। इट मीन्स जो ब्रिटिशर्स थे, अंग्रेज़ों को यह भी लगता था कि जितनी भी इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स, लेटर्स हैं, उनको संभाल कर रखना ज़रूरी है। So they set up records rooms attach to all administrative institutions. इसीलिए उन्होंने सभी जितने भी एडमिनिस्ट्रेटिव इंस्टीट्यूशंस, प्रशासनिक संस्थाओं में एक कक्ष बनवा रखा था अलग से, रिकॉर्ड रूम बनवा रखा था उन्होंने कि यहाँ पे सारी चीज़ें रिकॉर्ड रखी जाएंगी रिटर्न में। The village tehsildar office, The collectorate, the commissioner's office, the provincial secretaries, the law courts, all had their record rooms. ये दिखाया हुआ है यहाँ पे कि इन सबके अपने अपने रूम थे। तहसील का दफ्तर था, कलेक्ट्रेट का था, कमिश्नर के दफ्तर थे, सचिवालय थे, कोर्ट कचहरी थी, सबके अपने अपने रिकॉर्ड रूम होते थे अलग अलग। Specialized institutions like archives and museums were also established to preserve important records. Museum तो आप देखते भी हो, आपके पास में यहाँ म्यूजियम है भी, ठीक है। इंस्टीट्यूशंस संस्थाएँ होती हैं जो ये महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट्स हैं इनको बचा कर रखने के लिए, प्रिजर्व रखने के लिए, जो आर्चिव्स आर्काइव होता है ना, अभिलेखागार, आर्किव्स अभिलेखागार और म्यूजियम संग्रहालय जैसे इंस्टीट्यूशंस भी बनाए गए। म्यूजियम में आप देखते हो बहुत पुरानी पुरानी चीज़ें आप देखते हो, टीपू सुल्तान की स्वॉर्ड देख सकते हो, कई चीज़ें बहुत होती हैं, महाराणा प्रताप की है, जो एंशियंट चीज़ें हैं, unique. Letters and memos that moved from one branch for the administrator station to another in the early years of the 19th century can still be read in the archives. Letters and memos. उन्नीसवीं सदी, early years of the nineteen century, उन्नीसवीं सदी की स्टार्टिंग में जो एडमिनिस्ट्रेशन की एक शाख, एक ब्रांच, एक शाखा से दूसरी शाखा के पास भेजे गए जो लेटर्स हैं और जो मेमोज हैं को आज भी आप आर्काइव्स में देख सकते हैं। It means जो एक ब्रांच ने दूसरी शाखा को जो भी लेटर्स वगैरह लिखे वो आज भी आप म्यूजियम में जा कर के उनको आप आर्काइव्स में देख सकते हो, वो लेटर आपको मिलेंगे। You can also study the notes and reports that district officials prepared और the instructions had directives that were sent by officials at the top to provisional administrations. You can also study, आप उन नोट्स की स्टडी कर सकते हो। वहाँ आप जो जिला अधिकारी हैं, जो डिस्ट्रिक्ट के ऑफिशियल्स हैं, जो जिला अधिकारियों द्वारा जो प्रांतीय प्रोविजनल एडमिनिस्ट्रेशन, प्रोविजनल होता है ना वो प्रांतीय, it means ऊपर वाले नीचे वालों को लेटर लिखेंगे, तो जिला अधिकारियों द्वारा तैयार किए गए नोट्स और रिपोर्ट्स जो आप पढ़ सकते हो, जो हमने ऊपर देखा, तो या ऊपर बैठे जो अफसर हैं उनके द्वारा प्रांतीय अधिकारियों को जो भेजे गए निर्देश हैं, जो सुझाव हैं, वो आप देख सकते हो उन्नीसवीं सदी के स्टार्टिंग में, ठीक है, इसमें लिखा हुआ है। In the early years of the nineteen century, nineteen century के स्टार्टिंग में these documents were carefully copied out. अभी जो डॉक्यूमेंट्स हैं ना, इनकी अच्छे से कॉपी की गई, कॉपी पेस्ट करते हैं ना कि इसको कॉपी पेस्ट कर दिया, तो उन्नीसवीं सदी के स्टार्टिंग में इन सबको सावधानीपूर्वक इन सब की क्या बनाई गई, नकलें बनाई गई। And beautifully written by calligraphist, that is by those who specialize in the art of beautiful writing.
अब ये देखिए, अब आपको ये कैलीग्राफिक्स क्या होते हैं पता होना चाहिए। ये उन लोगों को खुश नवीसी बोलते हैं या सुलेखन। हिंदी में आप सुलेख लिखते हो ना, हिंदी में मैडम बोलती हैं आपको कि सुलेख लिखिए, तो कैलीग्राफिक्स उसी को कहते हैं। Those वो स्पेशलाइज, वो लोग जो स्पेशलाइज हैं the art of beautiful writing, बहुत ही सुंदर राइटिंग में क्या है, विशेषज्ञ है। It means उनकी राइटिंग बहुत अच्छी है, स्पेशल है वो उस राइटिंग में, ब्यूटीफुल राइटिंग के अंदर, तो उन्हीं को हम कैलीग्राफिक्स कहते हैं। तभी हमने देखा कि उन डॉक्यूमेंट्स को केयरफुली कॉपी किया गया। अब पहले मशीन तो होती नहीं थी कि कॉपी पेस्ट कर दिया, तो केयरफुली हाथ से लिखे गए वो, आर्ट ऑफ ब्यूटीफुल राइटिंग, ठीक है, उन्हीं को हम कैलीग्राफिक्स कहेंगे। By the middle of the nineteen century, अब हम नाइनटीन सेंचुरी की मिडल की बात करें, with the spread of printing. अब देखिए नाइनटीन अर्ली नाइनटीन सेंचुरी में प्रिंटिंग प्रेस नहीं आई थी, इट मीन्स हाथ से लिखा जा रहा था, बट मिड नाइनटीन में, नाइनटीन सेंचुरी के मिड में प्रिंटिंग मशीन आ गई। Multiple copies of these records were printed as proceeding of each government department. अब प्रिंटिंग मशीन आ गई तो इस तकनीक के सहारे प्रत्येक गवर्नमेंट जो विभाग है वहाँ पे जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी अलग अलग प्रतियाँ, अलग अलग प्रतियाँ बनाई गई, काफ़ी प्रतियाँ वहाँ पे बनाई गई। ये देखिए यहाँ पे archives of India came up in the nineteen twenty when New Delhi was built. देखिए न्यू दिल्ली तब बनी, ये वहाँ का दिखाया हुआ है। The National Museum and the National Archives were both located close to the Viceroy place. Vice जो प्लेस है वहाँ पे ये है, ठीक है ना, प्लेस के पास में है ये, बिल्कुल वाइसरॉय के निवास के पास में। This location reflects the importance this institution had in British imaginations. और ये जो इससे आपको पता चलेगा कि अंग्रेज़ों की जो सोच है उसमें इन संस्थानों का कितना भारी महत्व था, देखिए कितने अच्छे से उन्होंने इसको दिखाया हुआ है। आगे देखिए सर्वेज बिकम इम्पोर्टेंट, कि सर्वे कैसे इम्पोर्टेंट होते थे। सर्वे किए जाते हैं ना, आप घर घर जाते हो सर्वे करते हैं कि कितने लोग हैं, कितने पढ़े लिखे हैं, और भी सर्वे हो सकते हैं कि कौन सी क्या खेती की जा रही है, क्या क्या उसमें आप यूज़ करते हो, कितना खर्चा आता है, ये सारी चीज़ें। The practice of surveying also become became common under the colonial administration. Colonial administration हम पढ़ रहे हैं, इट मीन्स ब्रिटिशर्स का हमारे ऊपर राज है, उन्होंने अपने उपनिवेश बना रखा है। तो देखिए the practice of surveying also became common under the colonial administrations. जो औपनिवेशिक शासन के दौरान जो सर्वे है, जो सर्वेक्षण का जो चलन है, वो भी इम्पोर्टेंट हो गया था। The British believe that, British believe करते थे, विश्वास करते थे, a country had to be properly known before it could be effectively administrative. कि अंग्रेज़ों का ये बिलीव था कि किसी कंट्री पर अच्छी तरह से रूल करने के लिए, शासन चलाने के लिए उसको प्रॉपरली जानना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है, जानना बहुत ही ज़रूरी है। By the early nineteen century detail surveys Were being carried out to map the entire country by early nineteenth century. Nineteen century के स्टार्टिंग में होल कंट्री, पूरे कंट्री का, एंटायर कंट्री, पूरे कंट्री का नक्शा तैयार करने के लिए बड़े बड़े सर्वेक्षण किए गए, सर्वेज किए गए, कंडक्टेड किए गए, रेवेन्यू सर्वेज भी किए गए। The effort was to know the topography. Topo topography आप जानते हो, धरती की सतह। इन सर्वेक्षण में क्या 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 देखिए, टोपोग्राफी इट मीन्स जो भूमि है उसकी सतह को, दी सोइल क्वालिटी की सोइल मिट्टी की क्वालिटी क्या है, the flora and fauna, flora आपका पेड़ पौधे हो गए, फोना जीव जंतु, दी लोकल हिस्ट्रीज की उसकी लोकल हिस्ट्री क्या है गाँव की, एंड द क्रॉपिंग पैटर्न और जो फसल वाला पैटर्न है, कौन सी प्रकार की फसल लगाते हैं। All the facts seen as necessary to know about the administer administrate the region. It means एक रीजन के बारे में ये सारी चीज़ें उनको पता होनी चाहिए, सारी चीज़ें जानने के लिए वो रिटर्न रिकॉर्ड रखते थे कि टोपोग्राफी क्या है, भूमि की सतह कैसी है, सोइल की क्वालिटी कैसी है, फ्लोरा पेड़ पौधे किस प्रकार के हैं, फोना जीव जंतु कौन कौन से मिलते हैं, उसकी लोकल हिस्ट्री क्या है, उनके क्रॉपिंग पैटर्न क्या है, ये सारी चीज़ें रिटर्न में वो सर्वे में लिखते थे। From the end of the nineteen century, nineteen century के अंत में census operations from world held every ten years. अब देखते हो ना जनगणना होती है, हर दस साल में जनगणना की जाने लगी। इट मीन जनगणना के जरिए उन्नीसवीं सदी के आखिरी में हर दस साल में जनगणना भी की जाने लगी। अभी 2011 में हुई थी, अभी स्टार्ट हो चुकी है, इसके एंडिंग में 2021 के एंडिंग में इसके रेशियो भी आ जाएंगे। एवरी टेन ईयर में होती है, तो ये क्वेश्चन भी बन सकता है। These prepared detailed records of the number of people in all the provinces of India, noting information. अब देखिए जो जनगणना होती है उसके जरिए भारत के सभी प्रोविंसेस प्रांतों में रहने वाले लोगों की पॉपुलेशन कितनी है, संख्या, कास्ट की कौन सी जाति से हैं, रीजन कौन सा है उनका, कौन सा इलाका है, रिलीजन उनका धर्म क्या है, और ऑक्यूपेशन उनका व्यवसाय क्या है। इट मीन्स लोग अब जो सर्वे वाले वो घर घर आएंगे, कास्ट पूछेंगे कितने मेंबर है, कितने एजुकेटेड है, छोटे बच्चे कितने हैं, लड़कियां कितनी हैं, बॉयज़ कितने हैं, ये सारा रिकॉर्ड आप क्या ऑक्यूपेशन व्यवसाय क्या है, तो ये सारी जानकारी इकट्ठी की जाती है जनगणना के अंदर। There were many other surveys, other surveys भी होते हैं। बोटेनिकल सर्वेज जिसमें आप वानस्पतिक सर्वेक्षण कहते हैं, जूलॉजिकल सर्वे होता है, प्राणी वैज्ञानिक सर्वेक्षण, आर्कियोलॉजिकल सर्वे, आर्कियोलॉजिकल पुरातत्व सर्वेक्षण, एंथ्रोपोलॉजिकल सर्वे, एंथ्रोपोलॉजिकल जो मानव शास्त्रीय है वो, और फॉरेस्ट सर्वेज वन सर्वेक्षण, ये सब आपको पता होना चाहिए। बोटेनिकल आपका वानस्पतिक सर्वेक्षण, जूलॉजिकल प्राणी, आर्कियोलॉजिकल वैज्ञानिक, और आर्कियोलॉजिकल आपका पुरातात्विक हो गया, और एंथ्रोपोलॉजिकल सर्वेज मानव शास्त्रीय, और फॉरेस्ट सर्वेज वन सर्वेक्षण, ये दूसरे सर्वेक्षण भी किए जाते हैं। What officials records do not tell, जो ऑफिशियल रिकॉर्ड्स है डू नॉट टेल, उनसे क्या नहीं पता चलता।
From the vast corpus of records we can get to know a lot, but we must remember that these are official records. From this vast corpus of records, records के इस वास्ट बहुत ही विशाल कॉर्पस होता है भंडार, जो ये हमने रिकॉर्डों का भंडार देखा है, इससे we can get to know a lot, इनसे हमें बहुत कुछ हम पता लगा सकते हैं। बट वी मस्ट रिमेंबर, लेकिन हमें हमेशा याद रखना है दैट कि these are official records, कि ये जो रिकॉर्ड्स हैं वो कैसे हैं, ऑफिशियल्स हैं। हम इस बात को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता कि ये सरकारी डॉक्यूमेंट्स हैं, सरकारी रिकॉर्ड हैं। Okay, they tell us what the official thought, ये हमें बताएंगे कि ऑफिशियल्स, सरकारी अफसर क्या सोचते थे। What they were interested in, उनका इंटरेस्ट किस में था। And what they wish to preserve for posterity, और वो किन चीज़ों को बचाए रखना चाहते थे। ठीक है, ये उनके बारे में बताते हैं government officials. These records do not always help us understand what other people in the country felt. ये जो रिकॉर्ड्स हैं ये हमेशा हमारी हेल्प नहीं करते ये समझने में कि दूसरे लोग what other people in the country, देश के अंदर फेल्ट करते हैं। It means ये हमें सिर्फ गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के बारे में बताते हैं, हमें ये अदर पीपल्स के फीलिंग्स के बारे में नहीं बताते कि वो लोग क्या सोचते थे और क्या वो लोग करते थे। आगे देखेंगे and what they behind lay behind their actions. तो ये हमें देखिए नॉर्मल लोगों के बारे में नहीं बता रहे हैं कि क्या फैस और उनकी जो एक्शंस थे, उनकी जो कार्रवाई थी, उनको करने की क्या वजह थी। For that we need to look elsewhere, इन सब बातों को जानने के लिए हमें कहीं और देखना पड़ेगा क्योंकि वहाँ तो हमें नहीं दिखाई देगा। When we begin to search, जब हम अपनी सर्च स्टार्ट करते हैं फॉर these other sources, दूसरे अदर सोर्सेज की, we find them in plenty. हम क्या फाइंड करते हैं कि उनकी भी कोई कमी नहीं रहती, प्लेंटी कमी, कि अदर सोर्सेज की भी कोई कमी नहीं है कि हम अदर पीपल के बारे में ना जान सके। Though they are more difficult to get than official reports, हालांकि उनको प्राप्त करना बहुत मुश्किल हो जाता है because सरकारी रिकॉर्ड्स के मुकाबले उन्हें सर्च करना, ढूंढना बहुत ज़रा सा मुश्किल साबित होता है क्योंकि उनका रिटर्न तो हमें मिलेगा नहीं। We have diaries of people account, अब हमें क्या है उस हिसाब से हम क्या देखेंगे कि लोगों की डायरिया हो गई। अकाउंट्स ऑफ पिलग्रिम्स, पिलग्रिम होते हैं तीर्थयात्री जो एक जगह से दूसरी जगह घूमते हैं, तो जो तीर्थयात्री हैं उनकी, एंड ट्रैवलर्स और जो यात्रा करने वाले हैं एक जगह से उनके संस्मरण हो गए। ऑटोबायोग्राफीज ऑफ इम्पोर्टेंट पर्सनैलिटीज़, और जो महत्वपूर्ण लोग हैं उनकी ऑटोबायोग्राफी, ऑटोबायोग्राफी होता है खुद की कथा, आत्मकथा। And popular booklets that were sold in the local bazaar, जो पॉपुलर बुकलेट्स हैं, लोकप्रिय जो पुस्तक पुस्तिकाएं हैं वो महत्वपूर्ण हो जाती हैं। मतलब इन चीज़ों को पढ़ने से इतिहासकार आम लोगों के बारे में जान सकते हैं।
लेकिन इनको ढूंढना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। एज प्रिंटिंग स्प्रेड, अब हमने देखा कि नाइनटीन सेंचुरी के मिड में प्रिंटिंग प्रेस आ जाती है तो स्प्रेड हो रही है, तो न्यूज़पेपर्स वर पब्लिश, अब प्रिंटिंग प्रेस आ गई है तो समाचार अखबार न्यूज़पेपर पब्लिश हो रहे हैं। And issues were debated in public, अब लोग न्यूज़पेपर पढ़ेंगे तो उनमें इशू जो आएँगे, जो मुद्दे आएँगे, उनके ऊपर क्या होगी, पब्लिक में डिबेट होगी, वाद विवाद होगा, तो वो सब चल रहे हैं वहाँ पे कि जनता में बहस भी होने लगी। लीडर्स एंड रिफॉर्मर्स, लीडर्स जो नेता थे, रिफॉर्मर्स जो सुधारक थे जिन्होंने समाज में सुधार किया था, लाइक राजा राम मोहन राय, स्वामी दयानंद सरस्वती, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, ये रिफॉर्मर्स थे। और लीडर्स में महात्मा गांधी लीडर हो जाते हैं, ठीक है, जो सुभाष चंद्र बोस लीडर देखते हैं हम, खुदीराम बोस, ये सब लीडर जो हम देखते हैं नेता, ये leadership. Wrote to spread their ideas, ये अपने आइडियाज़ को लिखने लगे। पोइट्स एंड नॉवलिस्ट, पोइट्स कवि हो गए, नॉवलिस्ट आपको पता ही जो नॉवल लिखते हैं उपन्यासकार। Wrote to express their feelings, it means नेताओं ने और रिफॉर्मर सुधारकों ने अपने विचारों को फैलाने के लिए लिखा, कवियों ने और नॉवलिस्ट उपन्यासकारों ने अपनी भावनाओं को, अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने के लिए लिखा। ऑल these sources, तो ये जो सोर्सेज हैं, हाउ एवर लेकिन were produced by those who were literate. अब देखिए लिख तो वही सकता है जो पढ़ना जानता है, इट मीन्स जो पढ़ना लिखा जानता है वही लिख पाएगा। From these we will not be able to understand how history was experience and live by the tribals and the peasants. It means हम सिर्फ उन्हीं लोगों के बारे में जान सकते हैं, उनकी फीलिंग के बारे में जो पढ़े लिखे हैं। इनसे हम यह तो पता नहीं लगा सकते कि जो ट्राइबल्स जो आदिवासी हैं और जो पीजेंट जो किसान हैं, वो द वर्कर्स और जो मजदूर हैं वो माइंस में कैसे काम करते थे, ये तो हम पता नहीं लगा सकते। और the poor on the streets, और जो गरीब लोग हैं वो कैसे सड़कों पर काम करते हैं। इट मीन्स हमारे ये सारे जो इतने भी स्रोत हैं जो लोगों ने लिखे हैं, उस जो पढ़ना लिखना जानते थे उन्होंने लिखे हैं, तो इनसे हम यह नहीं पता लगा सकते कि आदिवासी हैं, किसान हैं, खानों में काम करने वाले मजदूर हैं या सड़क की सड़कों पर जो ज़िंदगी गुजारने वाले गरीब हैं वो किस तरह के अनुभवों से गुजर रहे थे, उनको कैसा अनुभव हो रहा था, ये सब हम नहीं जान सकते बिकॉज वो तो इलिटरेट रहे, पढ़े लिखे हैं ही नहीं, तो उन्होंने कुछ लिखा ही नहीं अपने ऊपर। Getting to know their life is a more difficult task. अब उनके बारे में जानना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट टास्क हो जाता है, कैसे जाना इनके बारे में। Yet this can be done, लेकिन it can be done if we make a little bit of effort. अगर हम लिटिल बिट ऑफ एफर्ट, थोड़ा और कोशिश करें तो हम इनके बारे में जान सकते हैं little bit. When you read this book you will see how this can be done. जैसे जब आप इस बुक को आगे आगे पढ़ते जाएंगे नेक्स्ट चैप्टर्स को, यू विल सी, आप देखोगे how this can be done, कि आपको ये बात समझ में आने लगेगी कि ये कैसे किया गया, उनके बारे में कैसे जाना गया। ठीक है, अब इधर ये एक्टिविटी डू, ये look at source one and two, do you find any difference in the nature of reporting you what you observe. आपको स्रोत एक और दो देखना है। अब हम ऊपर देखते हैं।
देखिए इसी सोर्स वन दिया हुआ है, ये आपको देखना है। और यहाँ पे सोर्स वन टू था वो वन भी दिया हुआ है। इन दोनों को देख के आप लोगों को रिपोर्ट बनानी है अपने, ठीक है। ये देखिए ये सोर्स वन दिया हुआ है, reports to the home department, home department की रिपोर्ट है। तो इसके बेस पे आपको लिस्ट बनानी है इन दोनों को देख के। Okay, thank you so much. अभी आपका चैप्टर कंप्लीट हुआ है। नीचे आपकी एक्सरसाइज दी हुई है जो कि उसके क्वेश्चन आंसर हैं, जो कि आपको पहले तो खुद से करने हैं थोड़ा सा देख के, उसके बाद मैं अब आपको बताती हूँ, ठीक है। ये देखिए ये ट्रू फॉल्स है, तो ट्रू फॉल्स अभी आप मुझे करके दिखाएंगे, कमेंट बॉक्स में इन तीनों के आंसर करेंगे। Thank you so much.